सिंधु घाटी सभ्यता। आज हम जानेंगे सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में और उसके महत्वपूर्ण क्वेश्चनों के बारे में। नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है exam sheet यूट्यूब चैनल में। आज हम पढ़ेंगे सिंधु घाटी सभ्यता से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस। तो चलिए शुरुआत करते हैं। पहला हमारा जो क्वेश्चन है वो है सिंधु घाटी सभ्यता को सबसे पहले किसने देखा? ऑप्शन ए है Charles Masson, B Dayaram Sahni, C Aurel Stein और डी फेयर सर्विस। तो इसका सही उत्तर होगा सिंधु घाटी सभ्यता को सबसे पहले चार्ल्स मैसन ने देखा। चार्ल्स मैसन ने सिंधु घाटी सभ्यता को सन 1826 में देखा था। नेक्स्ट, भारतीय पुरातत्व का जनक किसे कहा जाता है? भारतीय पुरातत्व का जनक किसे कहा जाता है? A C S Carlile, B A Cunningham, C John Marshall और डी ऑरेल स्टाइन। भारतीय पुरातत्व का जनक ए कनिंघम को कहा जाता है। भारतीय पुरातत्व का जनक ए कनिंघम को कहा जाता है, जबकि rajasthan पुरातत्व विभाग का जनक सी एस कार्लाइल को माना जाता है। ध्यान देने वाली बात है, rajasthan पुरातत्व विभाग का जनक सी एस कार्लाइल, जबकि भारतीय पुरातत्व का जनक ए कनिंघम को माना जाता है। सिंधु घाटी सभ्यता को अन्य किस नाम से जाना जाता है? सिंधु घाटी सभ्यता को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो उपयुक्त सभी नामों से जाना जाता है। Hadappa Sabhyata, ताम्रयुगीन सभ्यता और कांस्य युगीन सभ्यता, ये तीनों के तीनों जो नाम है वो सिंधु घाटी सभ्यता की ही है। और सिंधु घाटी सभ्यता 2500 ईसा पूर्व के लगभग अपनी पूर्ण अवस्था में प्रकट होती है और सिंधु घाटी सभ्यता नगरीय तथा व्यवसाय प्रधान थी। और नेक्स्ट जो क्वेश्चन है अपना वो है Hadappa Sabhyata का नामकरण किसने किया? तो Hadappa Sabhyata का नामकरण जॉन मार्शल, दयाराम साहनी, बर्टन या उपयुक्त सभी। तो हमारा सही आंसर है इसका कि Hadappa Sabhyata का नामकरण जॉन मार्शल ने किया। 1921 ईस्वी में सन जॉन मार्शल पुरातात्विक सर्वेक्षण विभाग के महानिदेशक भी रहे। Hadappa Sabhyata की विधिवत घोषणा कब हुई? 1924 में, 1926 में, 1936 में या 1940 में? तो Hadappa Sabhyata की विधिवत घोषणा 1924 में हुई और हड़प्पा की खुदाई से पता चलता है कि यह नगर लगभग 5 किलोमीटर की परिधि में स्थित था। तो ये थे हमारे आज के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो सभ्यता से रिलेटेड थे। और इसी तरह के और अधिक क्वेश्चंस जानने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और इस तरह की अपडेट्स हम रेगुलर करते हैं। तो महत्वपूर्ण एग्जाम्स की तैयारी के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को फॉलो कर सकते हैं। धन्यवाद।